बुपाल में कई जखा आज चल सम्हारो निकाला जाएगा इन दौर के प्रसिद गेल का तीन साल बाद महा आयूजन किया जा रहा है इन दौर के प्रसिद गेल का तीन साल बाद महा आयूजन किया जाएगा प्रसिद गेल का तीन साल बाद महा आयूजन होने जा रहा है मेरी सायोगी भुपार से अमितानशी जोशी हमारे साथ जूड़ गई है अमितानशी दो साल बाद जो है 2019 के बाद अब 2022 में गेल महासव का आयोजन किया जा रहा है क्या कुछ सायारें पूरी कर ले गई है जी मिलकुल लगभग तीन साल बाद इंडौर शहर में गेल आयोजन किया जा रहा है और मैं आपको बता दू गेल सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्य त्योहार है इंडौर शहर का जो की विश्व प्रसिद्य है कई जगे से लोग गेल में शामिल होना चाह आते है आखरी बर 2019 में गेल का आयोजन हुआ था लेकिन 2020 में कोरोना के सलते उसका आयोजन टल गया थो लगातार दो साल पसरी आयोजन टलता आ रहा है मैं आपको बता दू इस बार खास बात ये है कि जो हिंदर अक्षक की गेल है उसमें CM Shivraaj शामिल होने आभ सुबह 10 बजे वहां पहुचेंगे हलाकि तीन साब जो समू है वो मिलकर गेर निकालता है लेकिन हिंदर अक्षक की गेर में CM Shivraaj शामिल होने आज वहाँ पहुचेंगे तीन साल बाद इस गेर का आयोजन होने जा रहा है और यह काफी बड़े स्टर पर होने जा रहा है, मैं आपको एक और चीज बता दू कि UNESCO के वर्ल्ड हेरीटेज में इस साल ये गेर सामिल हो सकती है, उसके कुछ पॉइंटर रहते हैं, जिसके अंडर अगर ये गेर पूरी सही तरीके से बैठती है, तो उसको वर्ल्ड हेरीट को सवच्ष कर दिया गया है, पूरी मार को बना दिया गया है, और रस्ते में जितने भी मकान है, जितने भी घर है उनकी ऄप भी चेकिंग मगेरे ड़ी गई है, उनकी अबर भी खड़ए हुआ है, सब को चेकिंग कर ली गय다 हैुए, पुलिस लगातार इस कार्यक्रम की तै पूरी तरीके से बिटा हुआ थी क्योंकि तीन साल बाद यह कारेकरम का आयोजन हो रहा है तो कि तरीके से इस आयोजन को आगे बढ़ाया जाता है कितना उच्छा है लोगों में क्योंकि पहले से ही इसकी तैयारियां लगतार की जा रही है तो साल उनीस के बाद दो हजार बाइस में महा आयोजन किया जा रहा है गेल चल समालों निकाला जाएगा इसमें खुद सीम शिर्वासिंग चौहान शामिल होंगे अम्रितान श्री ब झाल झाल